हेलो फ्रेंद्स वेल्कम बैक ट्यूम यूट्यूब चैनल आज मैं आप सब के लिए लेकर आई हूँ एक नई और सबसे इंट्रेस्टिंग डिस यह है हमारा सुबह का नास्ता जो आपको दिन मर की थकान से बचाएगा तो इसे क्या करना है हमें यहां पर यहां पर मैंने लि लिए हूँ यह जितने इंग्रिण से आपको भर पूर देते हैं उपको थ layers यहां एक रोच भ्यक कशिमिस ही है और धाय जाश पर दू लिये है सिः और यहां पर मैंने चार काउन और चार बघ्दा मैंने चार प maple a टाल लिया और यहां पर मैंने छार गोल वारी कशिमिस ल आपको यह अनर्जी प्रोवाइड करता है तो इसे हमें करना क्या है या आप तब का पाउडर बना लेना है सटकेशमिश और अंजीर को हटा देना है यहां पर मैंने लिया है एक पतेले में दूद इसे हमें पांस से दस मिर तक अच्छे से उबालना है अगर आप यह सुबह रोज बना कर डेली खाते हैं तो आप दिन में ठखेंगे नहीं और यह आपको अच्छे से देता है और फिर मैं इसमें डाल रही हूं तीन-चार केसर की पत्तिया ताकि यह थोड़ा सा कलर अपना छोड़े और यह थोड़ा सा अलका सा पीला हो जाए और और मैंने कश्मिश और अंजीर को हटा दिया था उसे हम बाद में डालेंगे वरना आप अंजीर डालेंगे तो यह दूद है वह फट जाता है हमारा इसलिए अंजीर को हम उपर से बाद में डाल देंगे आप जितनी भी डालना चाहे और इसे पाश मिर तक अच्छे से उब अच्छा हु जाता है काफी डारक और गाणा बेता है ओ में प्रकना आफ है करना कि अच्छे से उपल जाए तो यह से निद रंप घथ यह उन पासमूने तो यह देख और कितना गाण हो जाता है यह बिल्कुल यह खाफी अच्छा होता है आपकी हल्थ के लिए फिर हम उपर से डाल देंगे इसमें किश्मिश और अपना कटा हुआ अंजीर को हमें चोटे-चोटे तुकड़ों में काटके इसमें डालना है आप रोज सुबा यह पिना कर जरूर खाए तो आपकी हल्थ के लिए भी अच्छा होता है तो चलिए यहां पर मैं सर्फ कर रहे हूं यह डेली सुबा खाने से आप बहुत हल्थ हल्थी और फिट भी रहेंगे तो यह डेली खाएं आप और यह बहुत अच्छा है यह आपके लिए तो देखिए बहुत अच्छा बनाएं तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना और शेलों को सब्सक्राइब कर देना कमेंट में जरूर बताने किस किस के घर में बन चुका है और कौन कौन बनाएगा झाल